हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू शिवालर्णिंग फॉर मोर अप्डेट्स यू अपको छोड़ देना चाहिए या अंटच्च रह जाए फिर भी अगर आपको लगता है कि लास्ट के मन्त में क्या स्टैटेजी होने चाहिए आप 12 के भी एक्जाम अगर आप दे रहे हैं आपके चलिए शुरू करते हैं शुरू करने में यह आप से रिक्ष्ट अगर आप हमारा चल्व पर नए है तो प्लीज इससे सब्सक्राइब कर लिजे और साथी बेल आइकन में प्रेस कर दीजिए रैगुलर अपडेट्स के लिए सबसे बात करें नीट फिजिक्स की बात करें तो उसके बाद भी एक मत बचता है उसमें यह जरूर पड़ दीजे और उस इस एक मंत में क्या करें बोड एक्जाम की बाद उसपर मैंने अजी एक वीडियो बनाई हो पर उसकी लिए काई है आप उसे देख लिजे और मैं वीडियो की हैड मेंड में उसकी लिंक दे दुआ को करकाret और Timothy केमेंस्टरी किमिकल बन्डिंग एंड मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर एलकेंस एलकेंस एंड एलकाइन हाइड्रोकार्बन यह सब बहुत इंपोर्टेंट है केमेस्ट्री में बायोलोजी की बात करें तो सेल दा यूनिट अफ लाइफ के चैप्टर प्रिंसिपल ओफ इनहरिटेंस एंड वैरिएशन मॉर्फोलोजी और फ्लावरिंग प्लांट्स यह बायो में इंपोर्टेंट है तो यह बेसिकली तीनों के मैंने बता दिये यह तोपिक्स आप बिल्कुल छोड़के जाएं में एक एवरेज स्कूर आप कर सकते हैं अगर आपके बस डो मेंसाइल है तो 85 परसेंट स्टेट कोटा में आपका एडिमिशन हो सकता है तो वाई ऐसी रेगुलर अपडेट के लिए हमारा चैनल शिवा लर्निंग जो सब्सक्राब कर लिजे और बैल आइकन भी प्रेस कर दीजे ताकि हमारे कोई लेटेस्ट अपडेट वीडियो कुछ भी आए तो आपके फोन पर नोडिकेशन आजाएं मिलते नहीं वीडियो में ऐसी नहीं नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार